हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan tenth twelfth board exam postpone के बारे में, क्योंकि दोस्तों Rajasthan tenth twelfth exam board postpone को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है, जो आप सभी को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अशोक गहलोत और शिक्षा मंत्री के बीच जो है कल एक मीटिंग की गई और उस मीटिंग के निर्णय में क्या आया है, जिसमें कि eight, nine, tenth, eleventh, twelfth के जो कैंडिडेट हैं उनके साथ क्या होगा या उनकी एग्ज़ाम कैसे होगी, इसके बारे में एक मीटिंग की गई है। और यहाँ पर उस मीटिंग के अंदर एक निर्णय निकल कर आया है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर पहले आप इस चीज़ को जान लीजिए कि जो कैंडिडेट एट में है वो नाइन में है और इलेवन में है, उनको सीधी सी बात है कि उनकी जो है एग्ज़ाम नहीं ली जाएगी, उनको यहाँ पर जो है प्रमोट कर दिया जाएगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों बात रह गई कि यहाँ पर जो टेंथ के कैंडिडेट हैं और जो ट्वेल्थ के कैंडिडेट हैं उनके साथ क्या होगा, यहाँ पर क्या उन्हें प्रमोट किया जाएगा, अगर प्रमोट किया जाएगा तो किस बेसिस पे उन्हें प्रमोट किया जाएगा, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट ने मेहनत की है, हो सकता है कि अगर उन्हें प्रमोट करते हैं या अगर वो एग्ज़ाम में बेहतर कर कर नंबर अच्छे ला सकते थे इसको लेकर। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट इस चीज़ को लेकर जो है जो है उनके साथ भी जो है खिलवाड़ होगा, क्योंकि उन्होंने एग्ज़ाम की पूरी तैयारी की है। जैसे कि उनके आने चाहिए थे नब्बे परसेंट तो उनके आ रहे हैं इस पर अस्सी परसेंट। तो इस चीज़ को यहाँ पर जो है राजस्थान सरकार ने और शिक्षा मंत्री अशोक गहलोत के बीच मीटिंग हुई और उस मीटिंग के बीच क्या निर्णय निकल कर आया मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बने रहिएगा हमारे YouTube channel study zone के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर करना है शेयर करिएगा। लगभग दोस्तों एक मीटिंग की गई अधिकारियों और जो है शिक्षा मंत्री और अशोक गहलोत के बीच कि जो है एग्ज़ाम को कैसे प्रिपेयर किया जाए कि या एग्ज़ाम को कैसे कराया जाए कि कैंडिडेट की जो है स्वास्थ्य है वो पूरी तरह से ठीक रहे और उन्हें किसी चीज़ का खतरा ना रहे। क्योंकि अब जो प्रक्रिया है वो यहाँ पर देख सकते हैं कि पाँच मई तक जितने भी ट्यूशन्स हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, वो सारे बंद कर दिए गए हैं। इसको लेकर कैंडिडेट जो है अब अपनी तैयारी भी नहीं कर सकते हैं, जो उन्होंने पहले पढ़ा है अब उन्हीं के बेसिस पे वो जो है एग्ज़ाम देंगे या वो ऑनलाइन क्लासेस करेंगे। इस चीज़ को देखते हुए तो राजस्थान सरकार का ये निर्णय है कि यहाँ पर जो है मई तक के, मई के अंत तक इस चीज़ को देख लेना है कि जो प्रक्रिया है, जो अभी है, जो स्थिति है, वो अगर स्थिति सुधरती है तब मई के बाद जो है टेंथ और ट्वेल्थ की एग्ज़ाम कराई जा सकती है। अगर मई के बाद भी जो है पर जो है यहाँ पर जो है समस्या पूरी तरह से जो ठीक नहीं होती है तो उसके बाद जो टेंथ के कैंडिडेट हैं उनको अपने प्री बोर्ड के मार्क्स पर जो है उनको यहाँ पर प्रमोट किया जाएगा और साथ ही ट्वेल्थ कैंडिडेट को यहाँ पर जो है एक online_exam लिया जाएगा।
online_exam के अकॉर्डिंग ही आपको जो है आगे की नंबर दी जाएगी। पर यहाँ पर दोस्तों इसको लेकर यहाँ तक लास्ट मई तक वो इंतज़ार करने वाले हैं और इंतज़ार में यहाँ पर उनके तरफ से जो फैसला होगा उसके बाद ही आपको पता चलेगा, क्योंकि मई के बाद ही जो है आपकी टेंथ और ट्वेल्थ की जो एग्जामिनेशन की और यहाँ पर जो है डेट शीट की नोटिस जारी की जाएगी ट्वेल्थ वालों के लिए, क्योंकि ट्वेल्थ वालों की online_exam कराई जाएगी तो उन्हें इस चीज़ का डेट शीट का पता भी होना चाहिए। और टेंथ वालों को इस चीज़ को अगर है तो यहाँ पर जो है पूरी तरह से जो है लॉकडाउन की प्रक्रिया हटती है तब जाकर स्कूल और कॉलेज खुलेंगे, उसके बाद जो है एग्ज़ाम कराई जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों एक यही अपडेट आ रही थी जो मैंने आपको बता दिया और जल्द ही इसके बारे में फिर से एक मीटिंग होने वाली है और यहाँ पर बेहतरी के लिए कि जल्द से जल्द जो है एग्ज़ाम कराया जाए, क्योंकि दोस्तों अगर एग्ज़ाम नहीं होती है तो यहाँ पर जो है सेशन आगे बढ़ेगा। इसको लेकर कैंडिडेट को जो है भविष्य में परेशानी उठाई जा सकती है। इसको लेकर अभी एक या दो दिन बाद फिर जो है एक कैबिनेट बैठक होगी और इसके अंदर जो है फिर से टेंथ और ट्वेल्थ और कॉलेज के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी मीटिंग की जाएगा कि कैसे इन सभी को जो आने वाले जो भविष्य में कभी किसी तरह का इस चीज़ को लेकर यहाँ पर कभी दिक्कत ना हो, इस चीज़ को लेकर यहाँ पर जो राजस्थान सरकार और शिक्षा मंत्री के बीच फिर से बैठक होगी। इससे रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट आएगी तो हम आप तक जरूर बता देंगे, क्योंकि प्रदेश में जितनी भी एग्ज़ाम है, चाहे वो आईसीआईसी बोर्ड हो, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे वो पंजाब बोर्ड हो, चाहे वो हरियाणा बोर्ड हो, उन्होंने जो एग्ज़ाम को पूरी तरह से स्थगित कर दिया गया है और उनका डायरेक्ट यही कहना है कि जब तक यह जो प्रक्रिया है या जो समस्या है पूरी तरह से ठीक नहीं होती है तब तक जो है टेंथ और ट्वेल्थ की एग्ज़ाम को यहाँ पर नहीं कराया जाएगा। पर Rajasthan board का मानना है कि ऐसे कैंडिडेट के जो भविष्य हैं उन पर इस चीज़ को लेकर आगे में समस्या हो सकती है, तो इसी चीज़ को लेकर यहाँ तक वो मई से पहले या मई तक इंतज़ार करेंगे, उसके बाद जो उनकी निर्णय रहेगी यहाँ पर जो है कर दी जाएगी। तो यहाँ पर एक चीज़ मान सकते हैं कि टेंथ वाले कैंडिडेट को प्रमोट कर दिया जाएगा और ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट को यहाँ पर online_exam ली जाएगी और online_exam कैसे ली जाएगी इसके बारे में पूरी रणनीति बनाई जा रही है। यहाँ की एक भी समस्या को किसी, किसी कैंडिडेट को किसी चीज़ को लेकर कोई भी दिक्कत ना आए, कोई भी आपत्तियाँ ना आए, क्योंकि हर एक जो है कैंडिडेट है लगभग पूरे मिलाकर अगर राजस्थान के अंदर टेंथ और ट्वेल्थ के जो कैंडिडेट हैं वो बीस से पच्चीस लाख कैंडिडेट हैं इस चीज़ को लेकर। तो यहाँ पर इन चीज़ को देखना है और सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर टेंथ में है, क्योंकि ट्वेल्थ में हर एक कैंडिडेट की अलग-अलग चॉइस हो जाती है, वो अलग-अलग जगहों पर इस चीज़ को लेकर जाते हैं। पर यहाँ पर दोस्तों राजस्थान सरकार इससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन लेगी, इसका पूरा जो है जो यहाँ पर जो जांच की जाएगी कि कैंडिडेट को किसी तरह का कोई खतरा ना हो एग्ज़ाम देने में। तो इस चीज़ को यहाँ पर देखते हुए राजस्थान सरकार आपके लिए जल्द ही एक नोटिस जारी करेगी और जो भी अपडेट आएगी पल पल की हम आपको अपने चैनल study zone के माध्यम से अपडेट दे देंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले, अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय जय हिंद। हमारे चैनल study zone को सब्सक्राइब के लिए जय हिंद।